नमस्कार, आज हम इस वीडियो में जानेंगे ARMENIA और AZERBAIJAN के बीच में जो ये युद्ध की एक स्थिति बनी हुई है उसके बारे में। ये युद्ध, इस युद्ध की शुरुआत कब से और कहाँ कैसे हुई, इस बारे में हम पूरा डीप जानेंगे। ये टॉपिक इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये इंटरनेशनल मामला है। जो भी प्रिपरेशन करते हैं उनको इंटरनेशनल मामलों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है देश दुनिया में, उसकी जानकारी होनी चाहिए। और ये वीडियो बाकी एग्ज़ाम में भी आ सकता है, किसी इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि ARMENIA और AZERBAIJAN के बीच में जो युद्ध की एक स्थिति बनी हुई है उसके ऊपर आप अपना विचार दें या प्रकाश डालें। ठीक है, तो ये टॉपिक एक अच्छा टॉपिक था, मुझे मिला तो मैं सोचा इस पर एक वीडियो बनानी चाहिए। तो आज मैं SUDHANSHU MISHRA अपने channel toppers planet पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं और इस इम्पॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में मैं आपसे बात करने के लिए फिर से हाजिर हुआ। चलिए फिर शुरू करते हैं अपने इस नए थोड़े से अनोखे टॉपिक को। ठीक, चलते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पहले जान लेते हैं भौगोलिक स्थिति ARMENIA और AZERBAIJAN की कहाँ है पूरे विश्व में। तो आप ये देख रहे हैं, ये, ये है AZERBAIJAN और इधर ये है ARMENIA। AZERBAIJAN की कैपिटल ये बाकू और ये ARMENIA की कैपिटल येरेवन। ये, ये ARMENIA की कैपिटल येरेवन और ये AZERBAIJAN की capital Baku. Baku Caspian Sea के किनारे है, मतलब कैस्पियन सी इसके बाद में बाकू के किनारे में कैस्पियन सी है। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कैस्पियन सी कितने देशों से घिरा हुआ है, उन देशों के नाम भी पूछ सकता है, लेकिन वो यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन बन जाता है। आपसे क्वेश्चन सिर्फ इतना ही पूछ सकता है कि कैस्पियन सी को कितने देश से बाउंड्री, मतलब कैस्पियन सी की जो है कितने देश से बाउंड्री लगती है। ठीक है, तो पांच देशों से कैस्पियन सी की बाउंड्री लगती है। अब वो तो बात का मुद्दा है, हम बात करते हैं अपने टॉपिक की। तो AZERBAIJAN और ARMENIA ये दोनों, ये जो रेड कलर में ये जो एरिया है नागोर्नो और करबाख, इस एरिया का नाम है नागोर्नो करबाख। इस एरिया को लेकर ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने हो चुके हैं। ठीक, तो ये एक इंटरनेशनल मामला है। चलिए इसके बारे में हम पूरा डीप से जानते हैं।
तो मामला क्या है, पहले इसको समझते हैं। क्या है, ARMENIA और AZERBAIJAN विवादित नागोर्नो करबाख क्षेत्र में लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं, चलिए सुनते हैं। वर्तमान जो ये संघर्ष चल रहा है ये आज से नहीं, 1988 में शुरू हुआ था, जब करबाख आर्मेनियाई लोगों ने करबाख को सोवियत AZERBAIJAN से सोवियत AZERBAIJAN से सोवियत ARMENIA में स्थानांतरित किया जाए ऐसा प्रस्ताव ला रहे थे वहाँ, इसीलिए इनके नाम के आगे सोवियत AZERBAIJAN और सोवियत ARMENIA लिखा गया है। तो सोवियत AZERBAIJAN से वहाँ के जो लोग थे वो बोल रहे थे कि हमें सोवियत ARMENIA में स्थानांतरित किया जाए। तो क्या हुआ, तो ये वो संघर्ष तो चलता ही रहा। उसके बाद 1998 के दशक में संघर्ष एक पूर्व पैमाने पर युद्ध में बदल गया। मतलब उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्या हुआ, वो जो संघर्ष पहले लोगों में था वो अब युद्ध तक पहुँच चुका था। कहाँ तक पहुँच चुका था? युद्ध तक पहुँच चुका था। ठीक है, तो वही स्थिति आज भी हुई है, उसके बारे में हम आगे बात करते हैं। पहले ये देख लीजिए कि जो 1900 कितने में, 88 में था वो स्टार्ट हुआ और उन्नीस सौ अट्ठानवे जाते जाते 10 साल के अंदर वो युद्ध में बदल गया। ठीक है, अब ये देखते हैं what's behind the Nagorno Karabakh conflict, कि नागोर्नो ये करबाख का जो कॉन्फ्लिक्ट है इसके पीछे क्या है, इसके पीछे क्या बात है जो AZERBAIJAN और आर्मेनियाई लोग जो हैं वो दोनों एक दूसरे से मतलब इतना नफरत कर रहे हैं, युद्ध की स्थिति बना दी है जैसे भारत पाकिस्तान में होता है। तो देखिए, Nagorno Karabakh is a part of AZERBAIJAN but its population is majority, its population is majority Armenian. ये प्रॉब्लम है। क्या है कि करबाख जो जगह है वो AZERBAIJAN का पार्ट है, लेकिन उसमें जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है लोगों की वो कहाँ है, आर्मेनियाई लोगों की है। ठीक है, तो क्या हुआ, As the Soviet Union saw increasing the tension in its constituents republic in 1980, 1980 में जब रूस ऐसा उनको लगा कि यहाँ मतलब संघर्ष ज़्यादा हो रहा है, तो क्या हुआ कि रूस ने नागोर्नो करबाख में ARMENIA का हिस्सा बनाने के लिए मतदान करवाया था। ठीक है, रूस क्या बोला कि आप लोग लोगों से मतदान करा लो, लोग जहाँ बोलेंगे हम नागोर्नो करबाख को उस कंट्री में कर देंगे। ठीक है, तो मतदान तो हुआ, तो मतदान जब हुआ तो मतदान में क्या हुआ कि बहुसंख्यक जो आबादी थी वो आर्मेनियन थी, तो उन्होंने ARMENIA के वोट दिया कि मुझे ARMENIA में जाना है। तो क्या हुआ, उसी के बाद युद्ध छिड़ गया, ठीक है। उसी के बाद युद्ध हुआ, वो युद्ध बाद में सीज फायर के सीज फायर उस पर पैक्ट साइन हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में युद्ध युद्ध बंद हुआ, ठीक है। तब तब से नागोर्नो करबाख AZERBAIJAN का हिस्सा बना हुआ है। कहाँ का हिस्सा बना हुआ है? AZERBAIJAN का। ध्यान से सुनिए, यहाँ लोग कहाँ का रह रहे हैं? आर्मेनियाई लोग हैं, और पार्ट किसका है? AZERBAIJAN का बना हुआ है। लेकिन आर्मेनियाई सरकार द्वारा समर्थित अलगाववाद, ये जो पाकिस्तान इंडिया में कश्मीर को लेकर करता है, वही वहाँ भी हो रहा है, ठीक है। अलगाववाद आर्मेनियाई लोगों द्वारा कराया जाता है, वहाँ आतंकवादी हमले होते हैं, ठीक है। और इंटरनेशनल लेवल पे क्या होता है, दशकों तक बातचीत चलती रही, बीच बीच में मध्यस्थता भी हुई, लेकिन वही भारत पाकिस्तान वाला हाल, न तुम मुझको छोड़ोगे न मैं तुमको छोड़ूँगा, वही हाल था। तो AZERBAIJAN और ARMENIA आज तक उनके बीच में शांति नहीं हो पाई। तो अब क्या है, पहले आप मुद्दा समझिए कि आर्मेनियाई लोग होते हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन अब पॉइंटेबल बात यह है कि ARMENIA में जो है वो बहुसंख्यक क्या हैं, ईसाई धर्म के हैं, जबकि AZERBAIJAN में बहुसंख्यक क्या हैं, मुस्लिम हैं। अब आप समझ गए होंगे मुद्दा क्या है। पाकिस्तान और भारत का भी मुद्दा भी यही है, कश्मीर में ज़्यादा मुस्लिम हैं तो वो लोग पाकिस्तान के लिए जाना चाहते हैं, जबकि पार्ट है इंडिया का, ठीक। तो क्या करता है पाकिस्तान भी वहाँ आतंकवादी हमले कराता है। सेम टू सेम वही सीट यहाँ भी है कि मुस्लिम पॉपुलेशन है AZERBAIJAN में और आर्मेनियाई लोग जो हैं वो ईसाई हैं। तो यहाँ एंगल आ गया रिलीजन का। रिलीजन का एंगल आने से क्या हुआ, अब देखिए, तुर्की का AZERBAIJAN के साथ घनिष्ठ संबंध है, जबकि रूस को ARMENIA के साथ संबंध किया जा रहा है, ठीक है। तुर्की एक मुस्लिम कंट्री है, पक्का वो AZERBAIJAN को साथ तो देगी ही, क्यों? क्योंकि यहाँ जो रिलीजन एंगल आया है उसके लिए। और रूस, रूस एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक ना, वो सबके साथ मिलजुल के रहना पसंद करती है, ग्लोबलाइजेशन पे विश्वास रखती है। तो रूस का जो है वो AZERBAIJAN के साथ उसको ज़बरदस्ती संबद्ध बनाया जा रहा है। बाकी उसका ARMENIA में भी अच्छा है, ARMENIA में उनका मिलिट्री बेस भी है, अभी मैं आगे बताऊंगा। लेकिन रूस का AZERBAIJAN के साथ भी अच्छे संबंध है। देखिए क्या है, ARMENIA और रूस, ARMENIA और AZERBAIJAN दोनों के साथ रूस का जो है संबंध बहुत अच्छा है। तो अब मुद्दा ये जो, ये तो बहुत पुरानी घटना है, लेकिन अभी ये नए में क्यों इतना ज़्यादा हो गया है उसके बारे में हम देखिए बात करते हैं आपसे। नागोर्नो करबाख रात सो मतलब सोमवार रात को अधिकारियों ने बताया कि उनके कितने 26 कितने ट्वेंटी सिक्स सैनिक युद्ध में मारे गए, जिससे उनका कुल नुकसान कितना हो गया? एट्टी तक पहुँच गया। ठीक है, एट्टी से अधिक हो गया है। तो मतलब उनके बीच में युद्ध होता रहता है। तो लेकिन अब ये जब भाई किसी के ऊपर तुम अत्याचार करते रहोगे, उनके सैनिकों को मारते रहोगे, तो वो कब तक बर्दाश्त करेगा? कभी न कभी तो पलट के जवाब देगा। तो जब वो पलट के अब जवाब देने की बारी आई तो अब देखिए क्या हो रहा है। अब इसमें क्या है, दूसरे जो देश हैं जैसे टर्की हुआ, ईरान हुआ, रूस हुआ, ये भी इसमें आकर्षित हो सकते हैं, इसमें आ सकते हैं, समझ रहे हैं ना। अब जैसे टर्की जो है वो AZERBAIJAN, AZERBAIJAN को साथ देता है और रसिया जो है दोनों के बीच में फंसा हुआ है। ईरान भी AZERBAIJAN को साथ देगा, क्यों? क्योंकि ईरान में भी मुस्लिम हैं, तो मुस्लिम वो बताए ना एंगल रिलीजन हो जाएगा, इसलिए दोनों में फिर धर्म धर्म के बीच में लड़ाई हो जाएगी। तो अभी ये चिंता है कि इसको जल्दी से जल्दी सुलझाया जाए, नहीं तो बाद में बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है ना। चलिए, where do other countries stand, मतलब ये जो अदर कंट्रीज़ हैं पूरी दुनिया की, इन दोनों के बीच में वो कहाँ स्टैंड ले रही हैं, इसके बारे में हम आपसे बात करते हैं। इंपॉर्टेंट है। तुर्की का AZERBAIJAN के साथ संबंध अच्छे हैं, वो तो अच्छे होंगे ही भाई, तुर्की में मुस्लिम है, AZERBAIJAN में भी मुस्लिम है। तुर्की में तेल होता है, AZERBAIJAN में भी कच्चा तेल का पूरा भंडार है, तो होंगे तो है ही। अब रूस जो है ये इसका क्या है, ARMENIA में मिलिट्री बेस है, हाँ ARMENIA में मिलिट्री बेस है, और AZERBAIJAN में भी इसका अच्छा संबंध है, बिजनेस वगैरह अच्छे हैं, तो ये तो दोनों से भी रिश्ते अपना ख़राब नहीं करना चाहेगा। हम्म, आगे अमेरिका, इसमें कोई एक जो बड़ी कंट्री है वो क्या, ये अमेरिका ये कुछ अच्छा कर सकती है। अमेरिका जो है ये दोनों के बीच शांत समझौता कराने का प्रयास कर रहा है। वैसे डोनाल्ड ट्रंप को इस साल हो सकता है नोबेल पुरस्कार मिल जाए, क्यों? क्योंकि वो बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, उसमें उन्होंने शांति समझौता बड़ा अच्छे तरीके से करा दिया, विवाद पूरा ख़त्म कर दिया। तो हो सकता है अब की बार डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पुरस्कार के लिए मतलब नामित तो हो ही सकते हैं, होंगे ही, लेकिन वो मिल भी सकता है उनको। ठीक है, आगे देखते हैं। ARMENIA तुर्की, ARMENIA अब भाई जिसके अंदर जिसके अंदर घुसोगे उसको तो तकलीफ होगी ही। तो ARMENIA तुर्की के ऊपर आरोप लगा रहा है कि तुर्की अपने सैन्य सपोर्ट को AZERBAIJAN को दे रहा है। किसको दे रहा है? AZERBAIJAN को दे रहा है, जिससे AZERBAIJAN जो है वो नागोर्नो पर कब्जा कर सके। सोचिए, ARMENIA ये टर्की के ऊपर लगा रहा है और ये बात सही है, सही हो सकती है, समझे।
तो क्या हुआ, अब उसके जवाब में देखिए तब सही कैसे हो सकती है वो सुनिए। तो सोमवार को तुर्की, जो पिछला सोमवार गया, उसमें तुर्की के प्रेसिडेंट रेसेप तैयब एर्दोगन ने कहा ARMENIA अपना कब्जा छोड़ दे। आप सोचिए, ARMENIA तुर्की, तर, तुर्की पे लगा रहा है आरोप कि तुर्की जो है वो AZERBAIJAN का साथ दे रहा है और बोल रहा है कि मतलब सैन्य सपोर्ट कर रहा है और AZERBAIJAN को मतलब उकसा रहा है युद्ध करने के लिए। तो उसके जवाब में जब उन्होंने आरोप लगाया तो उसके जवाब में वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो साहब वो बोल रहे हैं कि ARMENIA अपना कब्जा ही छोड़ दे। अब सोचिए, ये युद्ध की ही घटना है, ARMENIA को बोल रहे हैं कब्जा छोड़ दें। अब उसके बाद ये वो ठीक है, वो बोल दिए कुछ ठीक है, वो उनका चलेगा अपना देखती है। ये भी जिसको ARMENIA ने मना कर दिया, भाई मना तो करेगा ही, उसका पार्ट है ARMENIA का, तो क्यों नहीं मना करेगा। तो आगे ये जो चीफ एडवाइज़र होते हैं वहाँ टर्किश प्राइम प्रेसिडेंट के जो टी-, चीफ, चीफ एडवाइज़र थे, उन्हों-, उन्होंने कहा कि हमने AZERBAIJAN की सेना को कहा है कि वह जितना चाहे कॉन्फ्लिक्ट को आगे बढ़ा सकता है। समझ रहे हो, युद्ध की पूरी एकदम गाथा रच चुकी है। तो अब अगर कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा तो बहुत प्रॉब्लम होगी। क्यों? क्योंकि ऑयल कंट्रीज़ हैं, आपस में अगर इनका युद्ध वगैरह हुआ तो तेल बढ़ेंगे, बाकी व्यापार वगैरह थोड़ा दिक्कत होगा। ठीक है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। ठीक है, आगे बढ़ चलते हैं। यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरेस, ये नाम वगैरह याद करते रहिए। यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटरेस ने कहा कि ये झगड़ा जो है ये बहुत चिंता का विषय है, इसे जल्द ही रोका जाना चाहिए। ठीक है, फ्रांस ने भी बोला कि दोनों को आपस में बातचीत करके शांति बना लेनी चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके ज़रा सा भी हेल्प का हो, आपको ज़रा सा भी इसमें नॉलेज मिला हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।